हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है प्रेम्स home plan पर और आपके साथ दोस्तों मैं हूँ प्रेम। हर रोज की तरह आज भी आप सभी के लिए ये एक टिन सेड house plan चार बेडरूम के साथ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में लेके आए हैं दोस्तों ये चार बेडरूम वाला घर का नक्शा और इसका फ्रंट लुक आप देख सकते हैं, काफ़ी प्यारा लग रहा है। बहुत ही सिंपल में घर आप ये बना पाएंगे और इसको बनाने में कितना लागत लगेगा दोस्तों इस वीडियो में पूरे जानकारी के साथ हम डिस्कस करेंगे। और आप ये जो कलर देख रहे होंगे, शायद आप सोच रहे होंगे टाइल्स तो आपका घर में महंगा थोड़ा होगा, तो इसके लिए भी कौन कौन सा उपाय है, हमने किस तरीके से ये पेंट भी किया हुआ है और कलर कॉम्बिनेशन आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर कॉम्बिनेशन कुछ इस प्रकार से आने वाला है इस घर का। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रंट व्यू कुछ इस तरीके से आने वाला है। और ये जो घर आप देख रहे होंगे दोस्तों, ये चार बेडरूम के साथ गाँव के हिसाब से हमने बनाया हुआ है। तो जैसे कि मैं आपको बता दूं, ये जो आप कलर देख रहे होंगे, ये कलर हमने पिंक कलर पर रखा हुआ है। कलर करने का प्रोसेस रहेगा दोस्तों, ब्रिक जब करेंगे ब्रिकिंग हो जाएगा आपका। ब्रिकिंग हो जाने के बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, जो आपका ब्रिक का जो टेक्सचर आता है उसके ऊपर आपको जो मोटर का स्पेस में व्हाइट कलर के ऐसे आपको ड्रॉ लाइन कर लेना होता है और ऊपर आप कलर ऐसे गैप गैप में कलर करके कुछ इस पैटर्न पर आप कलर कर पाएंगे। और ऐसे करेंगे तो घर का लुक जो है दोस्तों बहुत काफ़ी अच्छा लगने वाला है। बहुत सारे जगह पे जो वाल का प्लास्टर है वो नहीं करते, ऐसे ब्रिक के साथ ही छोड़ देते हैं। तो ब्रिक के साथ छोड़ने के बाद भी आप कुछ इस प्रकार से यदि कलर करेंगे तो घर का लुक जो है दोस्तों काफ़ी प्यारा लगेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर टीन सेट का हमने रूफिंग बनाया हुआ है और थ्री पैनल विंडो का हमने यूज किया हुआ है। और फ्रंट साइड की ओर जो इस प्लान का जो खासियत है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मेन एंट्री डोर है वो हमने जो हमारे गणपति देव यानी कि श्री गणेश जी का एक डिजाइन पर यहाँ पर सेट किया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इसी प्रकार से ये घर को बनाया हुआ है। ऐसे ही घर के प्लान रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आपका साथ जरूर देना दोस्तों। तो मैं आपका इसका जो रूफिंग है टीन सेट करने का वो आपको प्रोसेस जो है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब आप यहाँ पर अच्छे से इस जगह पे देख पा रहे होंगे कुछ इस तरीके से आपको स्ट्रक्चर जो है वे सेट कर लेना होता है। स्ट्रक्चर सेट करने के बाद इस साइड को से जो गैप दिखता है उसके ऊपर आपको कुछ इस तरीके से पीवीसी का या वुड का या मेटल का आप सेट से कवर अप करेंगे तो आपका घर का अंदर नहीं दिखेगा इस साइड की ओर से भी। और यहाँ पर आप सीलिंग जो है दोस्तों वो सीलिंग वर्क करना पड़ेगा आपको, ताकि आपका जो टीन सेड है जो घर के रूम के अंदर से टीन सेड भी ना दिखे। इसी कारण आपको सीलिंग करना होगा पर रूम में। और कुछ इस तरीके से आप स्ट्रक्चर जो है आयरन का स्ट्रक्चर के ऊपर टीन सेट कुछ इसी प्रकार से आप देख सकते हैं इसके ऊपर सेट कर पाएंगे कुछ इस तरीके से। पर आपको मैं दिखा देता हूँ इसका प्लानिंग। अभी जो प्लानिंग है आप देख रहे होंगे जो हमने घर बनाया हुआ है वो तीस फीट बाई सत्ताईस फीट के अंदर, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ऐसे तीस फीट और ऐसे में आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक है सत्ताईस फीट, तीस बाई सत्ताईस फीट के अंदर हमने ये घर को बनाया हुआ है, जिस पर आपको यहाँ पर एक छोटा सा स्टेप देखने को मिलेगा जिसे जाएंगे दोस्तों तो इस जगह पे एक छोटा सा बारांदा टाइप पर पोर्च देखने को मिलेगा, जिसका साइज आएगा दस, दस फीट बाई चार फीट के अंदर। और ये रहेगा आपका मेन एंट्री डोर। इसी एंट्री डोर से जब एंट्री करके दोस्तों अंदर की ओर जाएंगे दोस्तों आप तो यहाँ पर पहुंचेंगे। ये रहेगा आपका एक हॉल रूम जिसका साइज आएगा दोस्तों दस फीट बाई बारह फीट के अंदर, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक दस फीट है। और ऐसे ये वाल से लेकर जो पोर्च का ये वाल है, मेन डोर से एंट्री करने के बाद ये वाल से लेकर आपका जो बैक साइड का ये वाल है यहाँ तक है बारह फीट, दस बाई बारह का आएगा ये हॉल। और आप जो बेडरूम देख रहे होंगे, ये बेडरूम छोड़कर जो तीन बेडरूम आप देख रहे होंगे, जिस पर एक पर जाने के लिए डोर यहाँ से रहेगा, दूसरा पर जाने के लिए डोर यहाँ से रहेगा और तीसरा पर जाने के लिए डोर यहाँ से रहेगा। ये जो तीन बेडरूम, ये एक और ये दूसरा, ये तीसरा बेडरूम है, इसका साइज हमने लिया हुआ है दोस्तों दस फीट बाई ग्यारह फीट के अंदर। और ये बेडरूम हमने बेडरूम जो है ये गेस्ट रूम की तरह या गेस्ट के लिए भी यूज़ कर पाएंगे, इसी कारण हमने अंदर से एक डोर दिया हुआ है जिसके साथ अटैच में रहेगा एक छः बाई पाँच फीट का वॉशरूम। और बैक साइड की ओर आप जब देखेंगे मिडिल पर, यहाँ पर आपको एक डोर देखने को मिलेगा जिससे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर रहेगा आपका किचन। किचन का हमने साइज लिया हुआ है दोस्तों ऐसे में सेवन फीट और ऐसे लंबाई में eleven feet, seven into eleven feet का आएगा आपका किचन। और किचन के ठीक बगल में आपका मास्टर बेडरूम रहेगा, यहाँ से रहेगा डोर, ये रहेगा मास्टर बेडरूम। साइज आएगा दोस्तों मास्टर बेडरूम का तेरह फीट बाई ग्यारह फीट के अंदर। फिर यहाँ से आप देख रहे होंगे एक डोर रहेगा जिससे जाएंगे दोस्तों तो ये रहेगा आपका घर में कॉमन एक टॉयलेट बाथरूम, जिसका साइज आएगा एट इंटू फाइव फीट के अंदर। एट बाई फाइव फीट के अंदर हमने ये आपका एक कॉमन टॉयलेट बाथरूम बनाया हुआ है। और इसका जो रूफिंग है दोस्तों ये तो आपने देख ही लिया होगा, टिन सेट से कुछ इस प्रकार से हमने बनाया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं। और ये बैक साइड का व्यू आएगा इस घर का और इधर का व्यू कुछ तरीके से आने वाला है। दोस्तों यही था आज का हमारा plan. Thank you for watching Prem's home plan.